Hello and welcome all my dear student to lecture number 4 of biology NEET foundation 9th CBSE। ठीक है, <clears throat> इससे पहले हमने 3 लेक्चर कंप्लीट कर दिए हैं। देखना चाहते हो तो विजिट करें हमारे यूट्यूब चैनल कोटा पैटर्न साइंस वाला की प्लेलिस्ट में, आपको बहुत अच्छे अच्छे लेक्चर वहां पर मिल जाएंगे। ठीक है, तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है पार्ट ऑफ अ सेल। आज से हम part of a cell start करेंगे और आज के ये छोटे से लेक्चर में मैं आपके लिए लाया हूं best explanation on cell membrane, या इसको हम प्यार से Plasma Membrane भी कहते हैं। ठीक है, बायोलॉजी में प्लाज्मा का मतलब होता है फ्लूइड, कुछ फ्लूइड। ठीक है, तो Cell Membrane, मेम्ब्रेन मतलब कुछ कवरिंग है, कुछ कवरिंग है। ठीक है, तो एक इंटरेस्टिंग सी चीज मैं आपके लिए लाया हूं। मान लो हमने क्या किया, एक बलून लिया, बलून, और बलून के अंदर पानी भर दिया। ठीक है, मान लो ये उस, इस तरह का कुछ बलून है और बलून के अंदर हमने पूरा ये पानी भर दिया है। क्या भर दिया है? पानी भर दिया है। ठीक है, ऐसे पानी भरा हुआ है। और सपोज, सपोज हमने क्या करा, इसमें एक जेल का चॉकलेट डाल दिया। ठीक है ना, जेल के चॉकलेट होते हैं ना, सपोज ये बड़ा सा एक चॉकलेट है। ठीक है, जेली, जेली टाइप का चॉकलेट है, बड़ा सा चॉकलेट है। तो ये हमारा, आ, एनालॉजी हो गई सेल के साथ। कैसे? अब ये जो बलून है, ये जो बलून की कवरिंग है, इसको हम बोलेंगे Cell Membrane. क्या बोलेंगे? Cell Membrane. अब ये जो हमारा ये न्यूक्लियस है, इसके ऊपर एक सेपरेट लेक्चर आएगा, इसके बारे में हमें कोई टेंशन नहीं लेना है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा आउटर कवरिंग बलून का Cell Membrane. इसको क्या बोलेंगे? Cell Membrane. अब इसको इमेजिन करना है और इसके कैरेक्टरिस्टिक क्लियर करना है। अब ये बलून कैसा है? थिन है, इलास्टिक है। ये बलून ने क्या किया है, ये अंदर का पानी और ये जेली चॉकलेट को पकड़ कर रखा है। ठीक है, तो अगर आपको Cell Membrane या Plasma Membrane के कैरेक्टरिस्टिक्स या उसके ऊपर कुछ आंसर लिखना है तो ये सिस्टम इमेजिन करना है और लिखते जाना है। ठीक है, तो अब ये बलून कैसा है देखो, सबसे पहले तो ये थिन है। ठीक है, थिन मतलब बहुत पतला सा है। उसके बाद ये इलास्टिक है, मगर मतलब आप उसको अगर यहां पर प्रेस करोगे तो शेप चेंज हो जाएगा उसका, छोड़ दोगे तो पहले जैसा शेप हो जाएगा। ठीक है, तो ये इलास्टिक भी है और फ्लेक्सिबल भी है। Flexible in Marathi it is लवचिक, रबर के जैसा खींचोगे तो लंबा हो जाएगा, छोड़ोगे छोटा हो जाएगा, तो फ्लेक्सिबल है। रिजिड है क्या? नहीं, मतलब कांच की तरह रिजिड है या खड़ू होता है ना उसकी तरह रिजिड है क्या? नहीं, इलास्टिक है, ये इलास्टिक है। ठीक है, तो थिन है, इलास्टिक है और फ्लेक्सिबल है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये जो Cell Membrane होता है ये लिविंग होता है। <clears throat> कैसे होता है? लिविंग, मतलब ये लिविंग है। Cell Membrane is a living, living है, उसमें जान होती है। उसके बाद ये सबसे आउटर मोस्ट कवरिंग है। ओके, आउटर मोस्ट कवरिंग होती है, कवर किया है इसने, अंदर वाला जो फ्लूइड है उसको कवर करके रखा है।
अब इसका काम क्या होता है, ये जो कंटेंट होते हैं ना सेल के, सेल के कंटेंट मतलब ये जो कुछ भी है न्यूक्लियस, साइटोप्लाज्म या अंदर जो भी सेल ऑर्गेनेलीज होंगे जो हमने पहले लेक्चर में बताए हैं, सब इसके अंदर या न्यूक्लियस के अंदर सबको पकड़ने का काम किसका है, ये आउटर कवरिंग का है जिसका नाम है Cell Membrane या Plasma Membrane. उसके बाद ये क्या करता है, प्रोवाइड डेफिनाइट शेप। अब यहां पर कंफ्यूज मत होना, मैं फिक्स नहीं बोल रहा, फिक्स नहीं बोल रहा, डेफिनाइट बोल रहा है, एक विशिष्ट, एक फिक्स नहीं, फिक्स शेप नहीं देता वो, डेफिनाइट शेप देता है। फिक्स क्यों नहीं देता, because ये फ्लेक्सिबल है ना, फ्लेक्सिबल है, जैसा इसको आप दबाओगे वैसा शेप ले लेगा, ठीक है, तो फिक्स शेप नहीं देता। आगे के लेक्चर में हम सेल वॉल पढ़ने वाले, सेल वॉल फिक्स शेप देता है, Cell Membrane फिक्स शेप नहीं देता, डेफिनाइट शेप देता है, ओके। और ये शेप चेंज हो सकता है, it may be change because the cell wall, sorry cell membrane is flexible, flexible होता है वो, ठीक है। उसके बाद allow movement of some material. तो क्या होता है, ये जो बाउंड्री है, ये बाउंड्री ने इन्वायरमेंट से ये सारे कंटेंट को सेपरेट कर दिया है। तो सपोज कुछ कंटेंट आपको बाहर डालना है या बाहर का कंटेंट कुछ आपको अंदर लेना है, तो ये कुछ स्पेसिफिक मटेरियल को ही अंदर या बाहर जाने देता है, इसलिए इसको बोला जाता है selectively permeable, very important, okay. Freely permeable है क्या? नहीं, मतलब सबको जाने देगा क्या? नहीं, कुछ स्पेसिफिक चीजों को ही जाने देगा। अब किसको जाने देगा वो अगले लेक्चर में देखेंगे, और कैसे जाने देगा वो भी देखेंगे, ठीक है। उसको ऑस्मोसिस और डिफ्यूजन बोलते हैं, वो अगले लेक्चर का टॉपिक है। तो सेलेक्टिवली परमिएबल है, सबको नहीं जाने देता, कुछ चीजों को बाहर भी जाने देता है और कुछ चीजों को बाहर से अंदर भी आने देता है। जैसे न्यूक्लियस को ये बाहर नहीं जाने देगा, ठीक है, न्यूक्लियस को बाहर जाने देगा क्या? नहीं, तो कुछ चीजों को ही अंदर बाहर होने के लिए परमिशन देता है, इसलिए आपको हम इसको क्या बोलते हैं, सेलेक्टिवली परमिएबल, सेलेक्टिवली परमिएबल। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये वाला और ये वाला, ठीक है। तो compose of organic molecule, organic मतलब जिसमें कार्बन होते हैं, जिसमें कार्बन होते हैं, ठीक है ना। तो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल से बना हुआ है, इसको कौन कौन से, लिपिड और प्रोटीन, लिपिड और प्रोटीन, ओके, लिपिड और प्रोटीन से बना हुआ है ये। नॉन वेज होता है ना, उसमें प्रोटीन होते हैं, लिपिड्स होते हैं, ठीक है। तो लिपिड्स और ऑयल में लिपिड वगैरह होते हैं, ठीक है। तो लिपिड और प्रोटीन से बना हुआ है, ठीक है। अब इसकी जो फ्लेक्सिबिलिटी है, फ्लेक्सिबिलिटी की वजह से इसमें एक एबिलिटी है जिसको बोला जाता है इनगल्फ करने की एबिलिटी, इनगल्फ करने की एबिलिटी, इनगल्फ। अब इनगल्फ क्या होता है, टेकिंग फूड और अदर मटेरियल फ्रॉम आउटसाइड, बाहर से कुछ मटेरियल को अंदर लेने की इसमें जो एबिलिटी है उसको बोला जाता है इनगल्फ। तो इसमें इनगल्फ की एबिलिटी होती है। जैसे आपको पता है अमीबा, अमीबा का पता है, अमीबा रैंडम शेप का होता है, ऐसे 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 ऐसे, ये अमीबा है और इसका न्यूक्लियस होगा सपोज ये, सपोज इसको ये कुछ खाना है, ये मटेरियल है, इसको खाना है, तो ये क्या करेगा, यहाँ से ऐसे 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 फ्लेक्सिबली बाहर निकालेगा इसको, इसको फ्लेक्सिबली ऐसे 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 बाहर निकालेगा, फिर ये धीरे धीरे बढ़ता जाएगा, ये एक दूसरे से क्लोज हो जाएगा, ये कट हो जाएगा, इस तरह से अंदर आ जाएगा। तो इसको क्या बोलते हैं, इनगल्फ। और ये जो फिंगर लाइक स्ट्रक्चर बाहर निकाल रहा है अमीबा, उसको क्या बोलते हैं? सूडोपोडिया। याद आया कुछ? एट स्टैंडर्ड में पढ़ चुके हो आप, उसको बोलते हैं सूडोपोडिया। तो ऐसे ही सपोज Cell Membrane को कुछ बाहर की चीज अंदर लेनी है तो that process is called as engulf, और ये कुछ चीजों को इनगल्फ कर सकता है, इसमें एबिलिटी होती है इस तरह से ये बाहर की चीजों को अंदर ले सकता है, ठीक है। So this is all about Cell Membrane. ये सारी चीजें आपको Cell Membrane के बारे में मैंने बता दी। फटाफट एक बार रिवाइज कर लेते हैं। Cell Membrane के कैरेक्टरिस्टिक लिखते वक्त आपको क्या याद रखना है, एक बलून लिया, उसके अंदर पानी भरा और एक जेली का चॉकलेट अंदर डाल दिया। ये न्यूक्लियस है, इसके बारे में ज्यादा नहीं सोचना है। और ये जो पानी है इसको पकड़ने का काम किसने किया है? ये बलून ने किया है। और ये बलून में जितने प्रॉपर्टीज है सारे प्रॉपर्टीज किसके हैं? Cell Membrane के हैं या Plasma Membrane के, ठीक है। तो देखो क्या क्या है, थिन है, है भाई थिन है, थिन है, पतला है, इलास्टिक है, इलास्टिक भी है, फ्लेक्सिबल है, फ्लेक्सिबल भी है। उसके बाद लिविंग है, ये, ये लिविंग है। उसके बाद आउटर मोस्ट कवरिंग है, सबसे बाहर की कवरिंग है। Hold the content of cell, अगर इसको आप फोड़ दोगे तो सारा पानी, जेली का चॉकलेट सब बह जाएगा। तो पकड़ के रखने का काम किसने किया है? ये कवरिंग ने किया है, जिसका नाम है Cell Membrane. इसने डेफानाइट शेप प्रोवाइड किया है जो चेंज हो सकता है, ठीक है ना, डेफानाइट नॉट फिक्स, हाँ, डेफानाइट प्रोवाइड किया है। Allow movement of some material, सारे मटेरियल को अंदर बाहर नहीं करने देता, कुछ स्पेशल मटेरियल को ही अंदर बाहर करने देता है, और इसीलिए हम इसको बोलते हैं hence selectively permeable. Selectively permeable है, फ्रीली नहीं। उसके बाद composed of organic molecule, organic molecule से बना हुआ है। ऑर्गेनिक मतलब जिसमें कार्बन होते हैं, तो कौन कौन से है वो? लिपिड और प्रोटीन। वेरी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, इसको रट्टा मार लो, ठीक है। Cell Membrane किससे बना होता है? लिपिड और प्रोटीन से बना हुआ होता है। उसके बाद फ्लेक्सिबिलिटी की वजह से, flexibility enables the cell to engulf, cell को फ्लेक्सिबिलिटी की वजह से इनगल्फ की एक एबिलिटी मिलती है। What do you mean by engulf? Engulf मतलब बाहर का फूड या कुछ अदर मटेरियल जो सेल के लिए जरूरी है उसको अंदर लेने की ability from outside is called as engulf. जैसे अमीबा कैसे खाता है या आगे फिंगर लाइक स्ट्रक्चर निकाल देता है, उसको हम सूडोपोडिया कहते हैं, वो अटैच होके खींच लेते हैं, तो इसको क्या बोलते हैं? इनगल्फ, ठीक है। So this is all about Cell Membrane. अगले लेक्चर में हम ऑस्मोसिस की बात करेंगे या डिफ्यूजन की बात करेंगे, ठीक है। तो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Keep studying, best of luck.
Must watch lecture number 3, 2 and 1 to learn the whole concept, and if you like the video, please share and subscribe. Otherwise, sorry for wasting your precious time. Thank you.